तो यह हूँ मैं और मैं गया हूँ रेनु का मेले में जो कि हिमाचल परदेश के सिर्मॉडिस्टिक में मनाया जाता है भाई यहाँ पे बहुत ही सुंदर लोकेशन है बहुत ही जदा प्यारी लोकेशन है अगर आप यहाँ नहीं आयोए इस मेले में तो प्लीज भाई जरूर आना एक बार देखने बहुत ही जादा सुन्दर लोकेशन है तो यहाँ नदी क्रोस करके हमारे को जाना पड़ता है सीधा एंटर होते भाई हम फिर मेले में और मेले की शुरुवात होती है हमारे यहाँ परश्राम बगवान की मूर्ती से और जैसे जैसे मतलब जिस टाइम पर भाई हम गए थे उस टाइम पर वहाँ जादा भीड़नी थी क्योंकि हम शाम के टाइम गए थे लोग जितने आसपास के गाउं साथ थे आपस चले जाते उस टाइम के लिए और जो यहाँ पर भाई खाना मिलता है वो बहुत ही जादा बेकार था मतलब अगर आप आएंगे तो अपना खाना साथ मिला ना और यहाँ पर चूडियों की शॉप थी और यहाँ से ली भाई मैंने चूडियों की शॉप से अपनी बंदी के लिए चूडिया और जो लड़कों के लिए इसमान था वो भाई सिर्फ एक ब्रेसलेट था और छोटी मोटी चीज़े थी बाकि सब कुछ भाई लड़की के लिए था अब ही आपको यह देखो भाई पार को मंगल सुतर वगएरा पायल वगएरा हर चीज़ लड़की के लिए थी फिर जाते हम भाई मंदीर के पास वहां माथा टेकने और जो मंदीर के आसपास की लोकेशन थी मतलब उसी इसको भाई लड़ियों से सजाया वा था साइड में एक छोटा सा तालाब था उसी इसको बहुत ही मतलब चारों तरफ से तालाब को लड़ियों से सजाया गया था और बहुत प्यारा लग रहा था भाई नजारा रहे परे का और यह है हमारा मेन मंदीर रेनू का माता का दूर दूर से यहां पर लोग दर्शन करने के लिए आते हमा ताके फिर चले जाते हम वहां से और थोड़ी बहुत फोटो बगरा लेते हैं पर भाई यह मेरा दोस्त इसकी फोटो नहीं ली जा रहे थी क्योंकि बीच में से लोग उजर रहे थे और यह है वो मंच जहां पर पहाड़ी सिंगर अपने शोव देते हैं प्रोग्राम देते हैं और फिर हम वहां से चले जाते थोड़ा घूमने फिरने तो परशुराम बगवान की मुर्ती दिखते हमें वहां पे फिर जाते हम सिद्धा उस मतलब जो पड़ी जील है पूरी रेनु का जील है उसके किनार में नहाने के लिए जितने मतलब लड़कों के लिए लग लड़कों के लिए अलग है नहाने के लिए रात के टाइम मंदिर कुछ देखने लायक था बहुत ही सुन्दर दिख रहा था मंदिर तो फिर हम आग जलाके एक घड़ी बैट गए फिर हम वहां से नहीं का जाते वा यह यहां पर यह डढ़ा के रहे